नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं दो आम के पेड़, ये हमारे दशहरी आम के पेड़ हैं और अब इनमें बौर आने लग गई है। बहुत सारे लोगों के यहाँ तो मैंने देखा है कि बौर आ गई है, लेकिन हमारे पेड़ में अब बौर आ रही है। तो इनमें मैं कुछ काम करने जा रही थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। ये देखो, आपको दिख रही होगी शायद बौर, यहाँ पे ये बस आने वाली है। कल मैंने किसी और के पेड़ में देखा था तो उनके पेड़ों में तो आ गई है बौर, बहुत अच्छी बौर आ रखी है। तो मैंने अपने आम के पेड़ में क्या किया है मैं आपको बता देती हूँ। मैंने इनके चारों ओर गड्ढा खोदकर और इनमें उस समय की वीडियो मैं बना नहीं पाई। यहाँ देखो नेवले ने आकर फिर दोबारा गड्ढा कर दिया। आपको क्या करना है कि इनके चारों ओर की मिट्टी ऐसे हटानी है। मैंने तो काफ़ी गहरी गहरी हटाई थी, फिर मैंने उसके ऊपर यही मिट्टी डाल दी थी दोबारा। तो काफ़ी गहरी गहरी मिट्टी हटाई मैंने दोनों पेड़ों के नीचे से और इसमें मैंने गोबर की खाद डाल दी है। काफ़ी काफ़ी मोटी लेयर डाली है, कम से कम दो तसले डाले होंगे, काफ़ी बड़े बड़े, क्योंकि पेड़ बहुत बड़े बड़े हैं ना। आपको दिख रहे होंगे कि पेड़ तो बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं, तो इसमें इतनी तो चाहिए ही होगी मिट्टी और सॉरी <laughs> गोबर की खाद। तो मैंने गोबर की ही खाद डाली है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि जो ज़मीन में लगे पौधे होते हैं ना, उन्हें तो इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, वो फिर भी मतलब पोषक तत्व ज़मीन से ले ही लेते हैं। लेकिन अगर आपके पौधे गमले में लगे हुए हैं तो आप तुरंत ये काम कर लें, अगर बौर नहीं आई है आम के पेड़ में आपके। हमारे आम के पेड़ में भी बौर आने लग गई है। कल मैंने उनके पेड़ में देखा, उनके तो बहुत ज़्यादा बौर आ रखी थी आम के पेड़ में, लेकिन हमारे आम के पेड़ में बस अब आनी शुरू हो गई है। तो मैंने इसके नीचे काफ़ी थोड़ा गड्ढा करके इसमें काफ़ी सारी गोबर की खाद डाल दी है और इसमें कुछ लोग कीटनाशक का छिड़काव भी करते हैं, मैंने तो नहीं किया। पिछले साल यहाँ हमारे पड़ोस में दीदी और हैं, उन्होंने तो किया, वो हर साल करते हैं। मैंने अभी तक किया नहीं है अपने पेड़ों में वो छिड़काव। लेकिन जब बौर में फल वल आने लग जाते हैं ना, छोटे छोटे फल छोटे छोटे आम से नहीं आने लग जाते हैं उस टाइम पे, तब आपको नहीं कराना चाहिए, उस समय ख़राब हो जाते हैं फिर ये। लेकिन अगर आपने अभी अपने पेड़ में ये काम नहीं किया है तो आप भी करिए। और अगर आपका पौधा गमले में है तब तो बहुत ज़रूरी है करना, क्योंकि जो गमले में लगे हुए होते हैं पेड़, उन्हें तो काफ़ी पोषक तत्व चाहिए होते हैं ना, इसीलिए। तो इसलिए आप अपने पौधे में तुरंत ये काम कर दें। मैं कर चुकी हूँ, आप भी कर दें। और अभी मेरा ये नींबू का पेड़ मैं दिखा देती हूँ आपको। ये बेचारा इसकी कैसी कंडीशन हो गई है। इसकी ऐसी स्थिति इसलिए हुई है कि हमारे यहाँ पे हट थी, वो इसके ऊपर गिरी तो ये नींबू का पेड़ ऐसा हो गया, लेकिन अभी भी सही है। देखो, इतने मतलब ऐसी परिस्थिति में भी ये फल दे रहा है। यहाँ देखो, ये इसमें नींबू लगे हुए हैं, वहाँ नीचे भी लगे हुए हैं दो नींबू, उधर नीचे। तो अब, अभी मुझे नींबू में भी यही काम करना है ताकि ये अच्छे से फल दे। इसकी कुछ टहनियाँ सूख गई हैं, वो इसीलिए सूखी हैं कि ये काफ़ी दिन तक झोपड़ी के नीचे दबा रहा। हमने भी उसको उस समय इतना टाइम नहीं मिला कि जल्दी जल्दी हटा दे। तो अब इसके मुझे जितने भी सूखे सूखे यहाँ से ये लकड़ियाँ हैं ना, ये सब हटानी है। और इसके नीचे अभी मैंने इसके नीचे ये काम नहीं किया हुआ है। अभी इसके भी मेरे को कुछ लेयर हटानी है मिट्टी की और इसमें भी गोबर की खाद डालनी है।
और गोबर की खाद नहीं है आपके पास तो जो भी खाद आप यूज़ करते हैं आप वो खाद डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप अगर अपने पेड़ में ये काम कर देंगे तो आपका पेड़ भी पूरा फलों से लग जाएगा। हमारे पेड़ में भी खूब आम आते हैं, बहुत अच्छे। और दशहरी आम तो आप सभी ने ही खाया होगा, स्वाद में भी कितना अच्छा होता है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। आप सब बताना आपका फेवरेट आम कौन सा है, आप लोगों को आम अच्छा लगता भी है या नहीं।